हे दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dev GK tricks में। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर गुड मॉर्निंग सीरीज जो कि आपकी जीके की है, डेली सुबह सात बजे यहाँ पर ये टेस्ट कराया जाता है, तो सुबह सात बजे जीके का रिवीजन कर सकते हैं। और जो नए बच्चे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में प्लेलिस्ट के माध्यम से आप सभी वीडियो देखते चलिएगा। और साढ़े रात साढ़े आठ बजे, ठीक है, रात साढ़े आठ बजे हिंदी का फुल टेस्ट होता है, तो रात साढ़े आठ बजे हिंदी का फुल टेस्ट भी लगा सकते हैं। चलिए जितने लोग यहाँ पर जुड़ चुके हैं सभी लोग वीडियो लाइक कर दें, वीडियो लाइक कर दिया करिए सबसे पहले ही। गुड मॉर्निंग सभी को, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सभी को, गुड मॉर्निंग। सभी लोग वीडियो लाइक कर दिया करिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। गुड मॉर्निंग सभी को। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आपका प्रश्न दिया गया है कि प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में परिवर्तन निहित है। प्रकाश संश्लेषण, और यहाँ पर देख सकते हैं कि प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में क्या होता है, तो आपकी सौर ऊर्जा, ठीक है, जो सौर ऊर्जा है इसका परिवर्तन आपके रासायनिक ऊर्जा में होता है। तो जिसका जवाब यहाँ पर सी आ रहा है, बिल्कुल सही हो जाएगा, सौर ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तन, ठीक है ना। इसमें क्या होता है कि जो पौधे होते हैं, तो पौधों में क्या होता है, जो पत्तियां होती हैं वो सूर्य से प्रकाश लेती हैं, भूमि से जल और वायु से सी ओ टू ग्रहण करती हैं, और इनको लेने के बाद यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट का निर्माण होता है और ओ टू गैस मुक्त करते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखिएगा, सौर ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तन आपका प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में होता है। अगला प्रश्न पूछा गया है कि जल का घनत्व एक ग्राम क्यूबिक, यहाँ पर सीसी मतलब होता है क्यूबिक सेंटीमीटर, ठीक है, तो क्यूबिक सेंटीमीटर है, यह बिल्कुल सही है। तो एक ग्राम क्यूबिक सेंटीमीटर ये जो आपका है ऑप्शन आपका हो जाएगा बी, चार डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है, कितना, चार डिग्री सेंटीग्रेड यहाँ पर होता है, ठीक है। आपने पढ़ा भी होगा कि जल का अधिकतम घनत्व कितना होता है, तो आपका चार डिग्री सेंटीग्रेड या कह सकते हैं एक ग्राम क्यूबिक सेंटीमीटर, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, यहाँ पर आपसे कह रहा है कि जो ठोस उच्च ताप पर विद्युत का वहन करते हैं परंतु न्यून ताप पर नहीं, वे कहलाते हैं। जो ठोस उच्च ताप पर विद्युत का वहन करते हैं परंतु न्यून ताप पर नहीं करते हैं, वे कहलाते हैं, तो इन्हें हम लोग बोलते हैं अर्धचालक, ठीक है। ऑप्शन राइट आपके यहाँ पर सी हो जाएगा, इन्हें हम लोग क्या बोलते हैं, अर्धचालक। और ये ऐसे पदार्थ की जिसकी विशिष्ट चालकता अचालकतों और चालकों की विशिष्ट चालकताओं के बीच होती है, ठीक है, अर्धचालक कहलाते हैं। जैसे आपने नाम सुना होगा जर्मेनियम, सिलिकॉन, गैलियम, आर्सेनाइट अर्धचालक आपके होते हैं, ठीक है। ताप बढ़ने पर अर्धचालक को विशिष्ट चालकता बढ़ती है और जब ये घटती है प्रतिरोधकता तो आपके घट जाते हैं, ठीक है। और यहाँ पर डायोड, ट्रांजिस्टर ऐसी चीज़ें होती हैं।
अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि निम्न में से अधिकतम द्रव्यमान किसका है? चलिए बताइए, निम्न से अधिकतम द्रव्यमान किसका है? तो यहाँ पर आपका जवाब सही हो जाएगा ऑप्शन राइट। यहाँ पर आपका द्रव्यमान पूछा है और द्रव्यमान होता है आपके न्यूट्रॉन का। ऑप्शन राइट आपके यहाँ पर सी हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा आपका? सी हो जाएगा। और अगर यहाँ पर बात करें न्यूट्रॉन, तो न्यूट्रॉन एक उदासीन होता है और इसकी खोज चैडविक ने की थी, ठीक है। और यहाँ पर कह सकते हैं कि न्यूट्रॉन का जो द्रव्यमान होता है वो आपका अधिकतम होता है। वहीं अगर बात करें इलेक्ट्रॉन की, तो इलेक्ट्रॉन कण जो होता है यह ऋण आवेशित होता है और इसकी खोज आपके जे जे थॉम्सन ने किया था 1875 में, ठीक है। और प्रोटॉन की बात करें तो प्रोटॉन क्या होता है? ये धनावेशित होता है और इसकी खोज किया था गोल्डस्टीन ने, ठीक है, 1886 में किया था। और न्यूट्रॉन कैसा होता है? उदासीन होता है। नेक्स्ट प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है कि भारत, माफ़ करिए, कह रहा आपसे कि पहला कंप्यूटर माउस किसने बनाया था? पहला कंप्यूटर माउस किसने बनाया था? चलिए जवाब दीजिए यहाँ पर। तो पहला कंप्यूटर माउस बनाया था आपके डगलस एंजलबर्ट। ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर सही हो जाएगा आपका ए नंबर, डगलस एंजलबर्ट ने बनाया था, ठीक है। माउस जो आपका होता है, माउस कंप्यूटर हार्डवेयर का प्रमुख भाग होता है जो इनपुट की यूनिट एक समान युक्ति होती है, है ना, हाथ में लेकर कह सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे यहाँ पर कि कला की राजस्थानी और पहाड़ी शैलियाँ किसके लिए प्रसिद्ध हैं? कला की राजस्थानी और पहाड़ी शैलियाँ किसके लिए प्रसिद्ध हैं? तो राजस्थानी और पहाड़ी शैलियाँ जो आपकी हैं वो कला की दृष्टि से जो ये प्रसिद्ध हैं, ये है आपकी ऑप्शन राइट यहाँ पर डी, चित्रकला, ठीक है। किसके लिए प्रसिद्ध है आपकी? तो ये आपकी चित्रकला के लिए आपकी प्रसिद्ध हैं, ठीक है। कला की राजस्थानी या कह सकते हैं कि राजपूतानी और पहाड़ियाँ चित्रकला की शैलियाँ आपकी हैं। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, कह रहा आपसे तानसेन सम्मान किस राज्य की सरकार ने शुरू किया था? तानसेन सरकार सम्मान, तानसेन सम्मान किस राज्य की सरकार ने शुरू किया था? चलिए जवाब, जवाब दीजिए सभी लोग। तो तानसेन सम्मान ये आपकी सरकार है कौन सी? मध्य प्रदेश। ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर बी हो जाएगा, मध्य प्रदेश सरकार ने यहाँ पर कह सकते हैं शुरू किया था, जो शास्त्रीय गायकों को पुरस्कार करने के लिए उद्देश्य से, ठीक है। और यहाँ पर नेक्स्ट प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे कि अभिनव तारा क्या है? अभिनव तारा या इसे यहाँ पर सुपरनोवा के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कह सकते हैं कि सुपरनोवा जो आपका होता है ये एक कह सकते हैं विस्फोटी तारा होता है या कह सकते हैं एक मरणासन्न तारा होता है, ठीक है। जो तारा जब फूटता है, है ना, तो वही आपका होता है, कह सकते हैं कि ये पूरी तरीके से कह सकते हैं डेड हो जाता है, है ना, इसलिए मरणासन्न तारा का बोला जाता है।
और यहाँ पर कह सकते हैं कि जब किसी तारे में हाइड्रोजन की कमी हो जाती है तो उससे शक्ति उत्पन्न करने के लिए सिकुड़ना पड़ता है, ठीक है। और यहाँ पर अगले प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे नोबेल पुरस्कार किस विषय में नहीं दिया जाता है? नोबेल पुरस्कार किस विषय में नहीं दिया जाता है? चलिए जवाब दीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नोबेल पुरस्कार आपके भौतिक रसायन चिकित्सा में होता है, लेकिन गणित में नहीं दिया जाता है। ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर भी हो जाएगा कि गणित के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार आपका नहीं दिया जाता है, ठीक है। और यहाँ पर एबेल पुरस्कार जो आपका है, ठीक है, एबेल पुरस्कार ये आपके गणित के लिए आपका दिया जाता है। 2000 के लिए आप कह सकते हैं कि ये दो जो आपके अमेरिका में, ठीक है, अमेरिका में जो आपकी इंग्लिश पत्रिकाएँ होती हैं वहाँ पर आपका एबेल पुरस्कार दिया जाता है, ठीक है, गणित के लिए। अगला प्रश्न पूछा गया है कि भारत के संविधान का ढांचा तैयार करने के लिए हमने संघीय व्यवस्था की योजना किस देश से ली है? अर्थात संघीय व्यवस्था, संघीय व्यवस्था जो आपकी ली गई है कहाँ से? तो आपकी ली गई है आपकी यूएसए से, ठीक है। भारत संविधान का जो ढांचा तैयार करने के लिए संघीय व्यवस्था की आपकी जो है वो आपकी अमेरिका से ली गई है, ठीक है। और यहाँ पर नेक्स्ट प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है आपसे कि लेखा अनुदान का अर्थ क्या है? वोट ऑफ अकाउंट। तो यहाँ पर लेखानुदान मतलब क्या होता है, तो इसकी परिभाषा यहाँ पर याद रखिए कि लेखानुदान होता क्या है। यहाँ पर जो डी नंबर आपका है कि नियोजन विधेयक के पारित होने तक अनुदानों के लिए मांगों के संबंध में व्यय करने के लिए विधायी स्वीकृति यहाँ पर लेखानुदान कहलाती है। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर फर्स्ट, माफ़ करिए, इसका जो सही हो जाएगा डी नंबर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। और ये जो संविधान है, संविधान में अनुच्छेद 116 में लेखा अनुदान शब्द को वर्णित किया गया है, ठीक है, डी नंबर आपका हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि संसदीय व्यवस्था में या संसदीय व्यवहार में, ठीक है, संसदीय व्यवहार में शून्यकाल भारत में कब शुरू हुआ था? संसदीय व्यवहार में शून्यकाल दखल भारत में कब शुरू हुआ था? शून्यकाल तो यहाँ पर कह सकते हैं कि संसद के दोनों सदनों में प्रश्नकाल के ठीक बाद के समय को शून्यकाल कहा जाता है और यह दोपहर बारह बजे से प्रारंभ होता है और एक बजे तक लगभग रहता है, एक घंटा तक मैक्सिमम हो सकता है, ठीक है, मैक्सिमम एक घंटा आपका हो सकता है। तो जवाब यहाँ पर आपका बी हो जाएगा आपके उन्नीस सौ बासठ में, ठीक है, उन्नीस सौ बासठ में ये आपका शुरू हुआ था। और अगले प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा है कि किस गवर्नर जनरल के काल में पंजाब को ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाया गया था? यहाँ पर पूछा गया है पंजाब को ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाया गया था किस गवर्नर जनरल के काल में?
सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका बी, आपकी लॉर्ड डलहौजी। ठीक है, लॉर्ड डलहौजी का जो शासनकाल चला था वो आपके 1848 से अठारह सौ छप्पन में हुआ था, है ना। और यहाँ पर कह सकते हैं कि पंजाब कंपनी के साम्राज्य में विलय कर लिया गया था। ठीक है, और उनचास की भी वही अठारह सौ उनचास में। अगला प्रश्न पूछा गया है कि हर्षवर्धन अपनी धार्मिक सभा कहाँ किया करता था? हर्षवर्धन अपनी धार्मिक सभा कहाँ किया करता था? तो याद रखिएगा आपके प्रयाग में, है ना। ऑप्शन राइट आपके यहाँ पर बी हो जाएगा, प्रयाग में किया करता था। ठीक है, बी नंबर आपका सही हो जाएगा। और हर्षवर्धन का शासनकाल जो कि 606 से आपके कह सकते हैं स्टार्ट होता है, और यहाँ पर हर्षवर्धन का जो शासनकाल है काफ़ी अच्छा होता है, मतलब कह सकते हैं कि बड़ा संघर्षपूर्ण होता है। ठीक है, संघर्ष बहुत ही कठिन संघर्ष के साथ इसका जीवन व्यतीत होता है। ठीक है, और यहाँ पर कह सकते हैं कि प्रति पाँच वर्ष में, ठीक है, प्रत्येक पाँचवें वर्ष में ये कह सकते हैं कि सभाएं आयोजित करते थे आपके कहाँ पर, प्रयाग में। ठीक है, और यहाँ पर जो समारोह हुआ था इन्होंने करवाया था, तो उसमें एक होएनसांग थे, है ना, होएनसांग, वो ये कह सकते हैं इसमें से शामिल भी हुए थे इनके समय में। अगले प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है कि कोई भारतीय नागरिक न्यूयॉर्क में फ्लैट किराए पर ले तो वह किसमें शामिल किया जाएगा? देख लीजिए, अगर कोई भारतीय नागरिक है और न्यूयॉर्क में अगर फ्लैट किराए पर लेता है तो उसमें जो शामिल किया जाएगा वो किसमें शामिल किया जाएगा? तो ये शामिल किया जाएगा यूएसए के जीएनपी में। ठीक है, किसमें? यूएसए के जीएनपी में। ऑप्शन आपका यहाँ पर कौन हो जाएगा? सी नंबर हो जाएगा, मतलब सकल राष्ट्रीय उत्पाद, है ना, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। ये होता क्या है? तो ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट किसी देश के नागरिकों द्वारा किसी दी हुई समयावधि में उत्पादित कुल अंतिम वस्तुओं तथा सेवाओं का मौद्रिक मूल्य होता है। ठीक है, और अगले प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है? ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है? चलिए यहाँ पर जवाब क्या हो जाएगा? ऑपरेशन फ्लड, सबका जवाब बिल्कुल सही होना चाहिए और जवाब यहाँ पर आपका सही हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर सी नंबर, दुग्ध उत्पादन से। ठीक है, दुग्ध उत्पादन में तीव्र वृद्धि के लिए यहाँ पर कह सकते हैं कि श्वेत क्रांति या धवल क्रांति या ऑपरेशन फ्लड। ठीक है, कई नामों से जाना जाता है, श्वेत क्रांति या धवल क्रांति या ऑपरेशन फ्लड के नाम से जाना जाता है। ठीक है, और एक वैज्ञानिक थे आपके डॉक्टर वर्गीज कुरियन को यहाँ पर कह सकते हैं कि इसके सूत्रधार माना जाता है। ठीक है, अगले प्रश्न को और बढ़ते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे कि थैलेसीमिया एक आनुवंशिक बीमारी है, यह किसको प्रभावित करती है? थैलेसीमिया नाम तो सुना होगा, तो थैलेसीमिया एक अनुवांशिक बीमारी है और ये प्रभावित करती है आपके ऑप्शन फर्स्ट आपके रुधिर को, ठीक है, किसको? आपके रुधिर को करती हैं। और कह सकते हैं कि यह एक अनुवांशिक रोग है, यह ज़्यादातर बच्चों में होता है। यह अप्रभावी जीन द्वारा नियंत्रित हीमोग्लोबिन की असमा कह सकते हैं कि असामान्यता से होता है, ठीक है। और नेक्स्ट प्रश्न को आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे कि डेंगू ज्वर का कारण है, डेंगू ज्वर। तो भाई डेंगू ज्वर जो आपका होता है वो है क्या? डेंगू ज्वर एक विषाणु जनित रोग है, ठीक है। विषाणु, विषाणु मतलब क्या होता है आपका वायरस, ठीक है। तो जवाब यहाँ पर आपका डी हो जाएगा, वायरस ये कह सकते हैं आपको विषाणु रोग है, है ना। और यहाँ पर इस रोग में जो वाहक होते हैं वो आपके एन जो मच्छर होता है, एंडीज मच्छर, है ना, ये कह सकते हैं एनिफिलीज मच्छर, वो आपके होते हैं। अगला प्रश्न को आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह आपसे तेजड़िया और मदड़िया वाणिज्य के किस पहलू से संबंधित है? मतलब बुल एंड बियर ये जो संबंधित हैं ये आपके किससे संबंधित हैं? तो यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट, यहाँ पर आपका डी नंबर, ये आपके आपके शेयर मार्केट से संबंधित हैं या स्टॉक एक्सचेंज, स्टॉक मार्केट, ठीक है। यहाँ पर मदड़िया, देखो यहाँ पर मदड़िया और तजड़िया मतलब होता क्या है? तो मदड़िया मतलब क्या होता है यहाँ पर समझिए, मदड़िया कि यह स्टॉक एक्सचेंज में उस व्यक्ति को हो जाता है जो उस उम्मीद से वस्तु को भविष्य में देने का वादा करके बेचता है, ठीक है। जब कोई वस्तु बेचने बेचने का उद्देश्य होता है तो मदड़िया बोलते हैं, और तेजड़िया होता है उस वस्तु को खरीद, है ना, खरीदने के लिए यहाँ पर होता है जब कह सकते हैं भाव बढ़ जाते हैं। चलिए अगले प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कर संघ द्वारा लगाया जाता है और राज्यों द्वारा उगाहा तथा विनियोजित किया जाता है? देखो संघ द्वारा लगाया जाता है तो यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका बी, यहाँ पर स्टाम्प शुल्क, ठीक है, बी नंबर आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। और ये संविधान के जो एक अनुच्छेद है दो सौ अड़सठ, ठीक है, दो सौ अड़सठ में आपके प्रावधानों में कहा गया है कि स्टाम्प शुल्क औषधि तथा प्रसाधनों जो आपके होते हैं तो उनमें से उत्पाद शुल्क केंद्रीय सरकार द्वारा रूपित किए जाएंगे, पर इन्हें संग्रहित मतलब कह सकते हैं कलेक्ट, ठीक है, संग्रहित मतलब होता है कलेक्ट करने का अधिकार किसको है, आपके राज्य सरकारों को है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कर आपसे कि भारत रत्न से किस उद्योगपति को सम्मानित किया गया? भारत रत्न से किस उद्योगपति को सम्मानित किया गया था? चलिए यहाँ पर जवाब क्या हो जाएगा, तो जवाब यहाँ पर याद रखिएगा ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर बी नंबर आपके जे आर डी टाटा, ठीक है, जे आर डी टाटा को भारत रत्न उन्नीस सौ बानवे में प्रदान किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है कह आपसे कि वह भारतीय वनस्पतिक सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ स्थित है? भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ स्थित है?
तो जवाब यहाँ पर आपका हो जाएगा ऑप्शन राइट, यहाँ पर आपका सी नंबर आपके कोलकाता में, ठीक है। कहाँ पर है? कोलकाता में है और इसकी स्थापना हुई थी आपके 1890 में, ठीक है, 1890 में हुई थी। और यहाँ पर जो लखनऊ सोच रहे हो ना, तो लखनऊ नहीं होगा, क्योंकि लखनऊ में क्या है, राष्ट्रीय वनस्पति शोध संस्थान है, ठीक है। राष्ट्रीय वनस्पति शोध संस्थान जो आपके है वो आपके लखनऊ में है, ठीक है, दोनों में अंतर है। अगले प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे कठोर स्टील में होता है, कठोर स्टील, तो भाई कठोर स्टील या हम लोग इस्पात के नाम से जानते हैं, तो कठोर स्टील में जो कार्बन की मात्रा होती है वो 0.5 से 1.5% तक होती है। ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर बी सही हो जाएगा, 0.5 से 1.5% कार्बन होती है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि राष्ट्रमंडल खेल पहली बार कब आयोजित किए गए थे? राष्ट्रमंडल खेल पहली बार कब आयोजित किए गए थे? चलिए जवाब क्या हो जाएगा? तो जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर डी नंबर आपके 1930 में, ठीक है, 1930 में आपके पहली बार आयोजित किए गए थे, याद रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि औद्योगिक ऋण के लिए भारत में शीर्ष बैंक कौन सा है? देखिए उद्योगों के लिए जो आपका कह सकते हैं शीर्ष बैंक है वो आपकी है आई डी बी आई, ठीक है। ऑप्शन राइट आपके यहाँ पर डी हो जाएगा, आई डी बी आई अर्थात भारतीय औद्योगिक विकास बैंक, ठीक है, industrial development bank of India, और इसकी स्थापना 1964 में की गई थी, याद रखिएगा, ठीक है। और अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न आपसे अगला कह रहा है यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहाँ पर है? यूरोपीय संघ का मुख्यालय, तो यूरोपीय संघ का मुख्यालय जो आपका है ये आपका है बेल्जियम के ब्रुसेल्स में, ठीक है। ब्रुसेल्स ऑप्शन आपके यहाँ पर सी हो जाएगा, और ब्रुसेल्स कहाँ पड़ता है? आपके बेल्जियम में पड़ता है, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है कि केंद्रीय सांख्यिकी संगठन का प्रमुख कार्य क्या है? केंद्रीय सांख्यिकी संगठन सी एस ओ, तो इसका जो कार्य है ये है कि राष्ट्रीय आय का अनुमान एकत्र करना, ठीक है। ऑप्शन बी हो जाएगा राष्ट्रीय आय का अनुमान एकत्र करना, ये केंद्रीय सांख्यिकी संगठन का कार्य होता है, ठीक है। और यहाँ पर नेक्स्ट प्रश्न कराते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे कि औरंगजेब की मृत्यु कहाँ हुई थी? औरंगजेब की मृत्यु कहाँ हुई थी, कहाँ पर हुई थी? तो जवाब यहाँ पर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, अहमदनगर में हुई थी, ठीक है। औरंगजेब की जो मृत्यु हुई थी कहाँ पर? अहमदनगर में आपकी हुई थी, ठीक है। और यहाँ पर कह सकते हैं कि 88 वर्ष की उम्र में इसकी मृत्यु हो गई थी 3 मार्च 1707 ईस्वी को, ठीक है। और इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा है कि शहीद दिवस कब मनाया जाता है? शहीद दिवस कब मनाया जाता है?
तो तीन सौ छियालीस का जवाब बताना है। सही जवाब यहाँ पर आपका हो जाएगा ऑप्शन राइट, यहाँ पर आपका सी नंबर आपके तीस जनवरी, ठीक है, तीस जनवरी को मनाया जाता है शहीद दिवस। क्यों मनाते हैं? क्यों राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की पुण्यतिथि में कह सकते हैं मनाया जाता है, ठीक है। और अच्छा, महात्मा गांधी की हत्या किसने की थी? महात्मा गांधी की हत्या किया था किसने? नाथूराम गोडसे ने, ठीक है। और कहाँ पर किया था? तो आपके आप बिड़ला भवन जो पड़ता है आपकी दिल्ली में, है ना, तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को गोली मारकर किया था। नेक्स्ट प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा है कि दायोचेंग एंडिंग एयरपोर्ट कहाँ स्थित है? दायोचेंग एंडिंग एयरपोर्ट कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है आपकी चीन में, ठीक है। ऑप्शन आपको यहाँ पर सी हो जाएगा, आपकी कहाँ पर है? आपकी चीन में स्थित है। और अगले प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है क्या आपसे भोपाल गैस त्रासदी उन्नीस सौ चौरासी किससे संबंधित है? भोपाल गैस त्रासदी किससे संबंधित है? ठीक है, और यहाँ पर कह सकते हैं ये तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को घटित हुई थी भोपाल शहर में, है ना। और कह सकते हैं इसमें कौन सी गैस रिसाव हुआ था, हर बार पूछा गया है, तो इसका जवाब आपको देना है। नेक्स्ट पार्ट में इसका जवाब देखने को मिलेगा, ठीक है, तो इसका जवाब आपको देना है, ठीक है। पसंद आया सभी को? तो सभी को पसंद आया तो वीडियो लाइक भी कर दें। और कह सकते हैं कि इस समय आपको समझ में आ रहा होगा कि ये जो क्रांति चल रही है, है ना, 2020 की क्रांति, तो इसमें देखा जाए तो अठारह सौ सत्तावन की कहीं झलक दिखने को पूरी तरीके से मिल रही है। यहाँ पर कह सकते हैं कि एमपी में देख सकते हैं, मध्य प्रदेश में यहाँ पर बच्चों पर लाठियाँ चार्ज की गई हैं, मतलब हक मांगने के लिए यहाँ पर लाठियाँ चार्ज की गई हैं। तो समझ सकते हैं कि यहाँ पर एक मांग जो ज़रूर हो रही है कि एसएससी Railway Exam, है ना, डेट, एग्ज़ाम डेट भी आ जाएगी तो डेट आ जाने से कुछ हो नहीं जाएगा। हमें ऐसा लग रहा है कि एग्ज़ाम डेट आने से कोई मतलब नहीं है, डेट आ जाएगी, हो सकता है कि आपके पेपर भी करा लिए जाएं, लेकिन ये वैकेंसी आपकी रुकेगी आपके इलेक्शन तक, है ना। तो इस बार याद रखिएगा कि ये सरकार दोबारा ना आ पाए, ठीक है, ये सरकार दोबारा ना आ पाए, क्योंकि इस बार का जो टारगेट है यहाँ पर जॉब लेना, है ना, रोजगार लेना, ये नहीं है। ये तो आपका मुद्दा है, लेकिन अब ये मुद्दा आप बना लीजिए कि लाठियाँ जब चार्ज कर रही है सरकार, है ना, तो इसका मतलब है कि ऐसी सरकार की अब ज़रूरत नहीं रह गई है। अभी तक हम लोग सरकार से हक मांग रहे थे, लेकिन अब सरकार को दोबारा नहीं आना है, ये आपको यहाँ पर कह सकते हैं रहना है, ठीक है ना, समझ में आ रहा है। अब देखो जो मोदी के भक्त हैं उनकी बात हम नहीं कर रहे हैं, कि वो क्या है क्या नहीं है, उनकी बात बिल्कुल अलग है, है ना। कुछ लोग जॉब भी करते होंगे और कुछ लोग नहीं भी करते होंगे, कुछ लोग सपोर्टर होंगे तो उनको थोड़ा बुरा भी लगेगा। हमको इससे मतलब नहीं है, हमको मतलब यहाँ पर रोज़गार से था और रोज़गार मांगने पर अगर लाठियाँ चार्ज हो रही हैं तो कहीं ना कहीं देखा जाए कि ऐसी सरकार की अब व्यवस्था और ऐसी सरकार की ज़रूरत अब नहीं रही है। और आप लोगों से अनुरोध है कि इस बार पेपर हो या ना हो, अगर हो जाता है तब भी यहाँ पर ऐसी सरकार को दोबारा निमंत्रण मत देना, ठीक है। क्योंकि हमारे वोट देने से, देखिए हम ये नहीं कहते हैं कि वोट मत दो, क्योंकि अगर आप वोट नहीं देंगे, अगर पाँच वोट भी पड़ेंगे पूरे इंडिया में तब भी जीत जाएंगे, है ना। तो यहाँ पर कह सकते हैं ऐसी सरकार को, इस सरकार को ही वोट मत दो, है ना। तो ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगा, याद करेंगे ये दिनों को कि नहीं बच्चों के साथ कैसी अभद्रताएं की गई थी, उन्होंने अपना हक मांगा था, ठीक है। समझ में आ रहा है ना। तो अभी सरकार को दोबारा आपको नहीं लाना है, ठीक है। तो हम लोग मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।